नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं आरती आप सबका arti education world में स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम आपकी कक्षा आठ की विषय हिंदी की वर्कशीट नंबर 29 यानी कि 29 पढ़ेंगे, जिसकी डेट है 19 जनवरी 2021। अब इन्होंने 19 तो कर दिया लेकिन 2021 करना भूल गए, तो ये 2021 कर लेना, ठीक है बच्चों। विद्यार्थी के नाम में आप सब जानते हैं कि आप अपना नाम लिख देंगे। कक्षा अध्यापक के नाम में भी आपको सबको पता है कि अगर आपको ये नहीं बोला कि अपने सब्जेक्ट टीचर का नाम लिखना है तो लिखिए अपने क्लास टीचर यानी कि कक्षा अध्यापक का नाम। और अगर आपको बोला है कि अपने सब्जेक्ट टीचर का, अपने विषय वाले अध्यापक का नाम लिखिए, तो कौन से अध्यापक का नाम लिखेंगे, फिर लिखेंगे आप अपने हिंदी वाले अध्यापक या अध्यापिका का नाम। ओके my dear students, चलिए मेरे प्यारे बच्चों अब पढ़ते हैं अकबरी लोटा। और ये तो वही पाठ है जिसको हम पढ़ रहे थे विंटर ब्रेक से पहले, यानी कि सर्दियों की छुट्टी से पहले। तो अकबरी लोटे का आगे पढ़ते हैं हम क्या होता है, ठीक है। आपको याद होगा लाला झाऊलाल वाली स्टोरी, तो वही हम इसको आगे बढ़ाते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। जहांगीरी अंडा, हाँ जहांगीरी अंडा। अब वो बात कर रहे हैं उसकी कि वो मेजर डगलस जो हैं, जिनके पास जहांगीरी अंडा था, और वो जो अंग्रेज़ था जिसके ऊपर लाला झाऊलाल का वो लोटा गिर गया था, वो उसको इसलिए लेके चला गया, भैया ये तो अकबरी लोटा है, है ना। तो जहांगीरी अंडा, हाँ जहांगीरी अंडा, मेजर डगलस ने समझ रखा था कि हिंदुस्तान से ही वे अच्छी चीज़ें ले सकते हैं। आप जानते होंगे कि एक कबूतर ने नूर जहां से जहांगीर प्रेम करवाया था। जहांगीर का अगर प्रेम हुआ था बच्चों तो एक कबूतर की वजह से हुआ था। जहांगीर के पूछने पर कि मेरा एक कबूतर तुमने कैसे उड़ जाने दिया, नूर जहां ने उसके दूसरे कबूतर कबूतर को उड़ाया था ऐसे, है ना। तो जब उसने पूछा कि तुमने कैसे उड़ने दिया, वो तो गुस्से में पूछ रहा है, और तो नूर जहां ने क्या करा, दूसरा उड़ा के दिखा दिया, ऐसे उड़ाया भाई मैंने तो, है ना। इसके इस भोलेपन पर जहांगीर दिलो जान से न्यौछावर हो गया। अब वो जब इतनी सादगी से बात कर रही थी तो उसे बड़ा अच्छा लगा जहांगीर को। उसी क्षण से उसने अपने को नूरजहां के हाथ कर दिया और कबूतर का एहसान वह नहीं भूला। उस कबूतर का उसके ऊपर एहसान हो गया। अब नूरजहां से उसको जब से तब से ही वो चाहने लगा। उसके एक अंडे को बड़े जतन से रख छोड़ा, है ना। उसके एक अंडा जो था, उस जो कबूतर का अंडा, उसको बड़े उसने बड़े सा संभाल के रख रखा था, बड़ी मेहनत करी उसके लिए।
एक बिल्लौर की हांडी में वह सामने टंगा रहता था। एक मतलब एक बिल्लौर की हांडी बना रखी थी और उसमें सामने टांग रखा था वो अंडा। बाद में वह अंडा जहांगीर जहांगीरी अंडे के नाम से प्रसिद्ध हुआ। तो वो अंडा, उस अंडे को क्या नाम लिया था? तो वो कबूतर का अंडा। लेकिन जहांगीर की जीवन में उसकी बड़ी इम्पोर्टेंस थी, क्योंकि उस अंडे, उस कबूतर की वजह से जिसका वो अंडा था, जहांगीर और नूर जहां का मिलन हुआ था। तो उसी को मेजर डगले, डगलस ने पार साल दिल्ली में एक मुसलमान सज्जन से तीन सौ रुपये में खरीदा था। और मेजर डगलस ने कितने रुपए में खरीदा था? उसको पूरे के पूरे तीन सौ रुपये। अब समझिए, एक अंडे की कीमत आज भी पाँच रुपये से ज़्यादा नहीं है। और उस टाइम पे जहाँ पे तीन सौ का मतलब था तीन लाख से भी ज़्यादा वैल्यू, उस टाइम पे उसने तीन सौ में ख़रीदा था। यह बात अब वो सुन के कहता है, अच्छा ऐसी बात है, यह बात है, हाँ अब मेरे आगे दून की नहीं ले सकते। मेरा अकबरी लोटा उनके जहांगीरी अंडे से एक पुश्त पुराना है। अब वो अंग्रेज जिसने लाला झाऊलाल से क्या करा था, वो लोटा खरीदा था, अब वो कह रहा है कि मेरे आगे नहीं हाँक सकता वो, ना बड़ी ना छोटी, अब ज़्यादा नहीं तरा सकता, क्योंकि मेरे पास भी उनका जवाब देने के लिए जहांगीर अंडे से भी पुराना अकबरी अंडा है, क्योंकि अकबर तो जहांगीर से भी पहले आए थे। इस रिश्ते से तो आपका लोटा उस अंडे का बाप हुआ। अब वो बोलते हैं क्योंकि अकबर जहांगीर के पिता थे, तो वो इसलिए बोल रहे हैं कि भैया ये भी, ये जो अंडा, ये जो है आपका लोटा तो उनसे भी बड़ा हो गया, यानी कि उस अंडे का पापा हो गया। तो साहब ने लाला झाऊलाल को पाँच सौ रुपये देकर अपनी राह ली। अब वो जो अंग्रेज़ था जिसके ऊपर वो लोटा गिरा था, उसने वो लोटा ले लिया और कितने रुपए दिए? पाँच सौ, क्योंकि उसे लगा मेरा तो और भी बढ़िया है, तो भाई मैं तो पाँच सौ रुपये दे सकता हूँ इसके। लाला झाऊलाल का चेहरा इस समय देखने, देखते बनता था। जान पड़ता था कि मुंह पर छह दिन से बड़ी हुई दाढ़ी का एक एक बाल प्रसन्नता से लहरा रहा है। अब किसी को एक टूटे फूटे लो, लोटे के बच्चों आप ही समझिए पाँच सौ रुपये मिल जाएं और पाँच सौ रुपये जब उन पाँच सौ रुपये की पाँच लाख से ज़्यादा वैल्यू है तो वो तो खुश हो गए। उन्होंने पूछा, बिलवासी जी मेरे लिए ढाई सौ रुपया घर से लेकर आए, पर आपके पास तो थे नहीं कि आ जो कि आप जो है मेरे लिए ढाई सौ रुपये लेके आए थे, लेके आए हैं बिलवासी जी, है ना, ढाई सौ रुपये लेके आए हैं, लेकिन बिलवासी जी के पास तो थे नहीं, तो वो पूछ रहे हैं भाई कहाँ से लाए ढाई सौ रुपये लाए तो। इस भेद को मेरे सिवाय मेरा ईश्वर ही जानता है, आप उससे उसी से पूछ लीजिए, मैं नहीं बताऊंगा। अब वो बिलवासी जी कैसे बताएं कि वो चोरी करके लाए हैं, वो भी अपनी पत्नी के संदूक से। तो वो बोल रहे हैं कि देखो इस भेद को तो मेरा भगवान ही जानता है, मेरा ईश्वर ही जानता है, अब मेरे ईश्वर से ही पूछो, मैं नहीं बता रहा। पर आप चले कहाँ, अभी मुझे आपसे काम है दो घंटे तक। अब वो बोल रहे हैं, लाला झाऊलाल बोल रहे हैं कि पर आप जा कहाँ रहे हो, अभी तो मुझे आपसे काम है दो घंटे तक।
दो घंटे तक आप कहीं मत जाओ। तो वो कहते हैं, दो घंटे तक? दो घंटे तक का क्या काम है? मतलब उनका कहने का मतलब था हाँ और क्या, अभी मैं आपकी पीठ ठोक कर शाबाशी दूंगा, एक घंटा इसमें लगेगा, अब एक घंटा तक तो मैं तुम्हारी तारीफ दूंगा। वाह क्या बात है भाई, तुमने तो बड़ा काम कर दिया, एक टूटे फूटे लोटे को पाँच सौ रुपये में बेच दिया, तुम तो बड़े काम की चीज़ हो, तो ये बोलूँगा। फिर गले लगाकर धन्यवाद दूंगा, एक घंटा इसमें भी लग जाएगा खुश होने में धन्यवाद देने। अच्छा पहले पाँच सौ रुपये गिनकर सहज लीजिए। वो कहता है अच्छा ठीक है, दो घंटे आपको लगेंगे, मेरा धन्यवाद भी दे लेना, मेरे गले भी लग लेना, लेकिन पहले पाँच सौ रुपये गिन लो और अच्छे से संभाल के रख दो। रुपया अगर अपना हो तो उसे सहेजना एक ऐसा सुखद मनमोहक कार्य है कि मनुष्य उस समय उस समय सहज में ही तन्मयता प्राप्त करता है। अब देखो, अगर अपने पैसे हो तो आदमी कितने अच्छे से सहज के रखता है कि मेरा पैसा, उसे बड़ा सुखद लगता है, बड़ा उसको सुख देता है, उसके मन को मोहने वाला काम होता है, है ना। लाला झाऊलाल ने अपना कार्य समाप्त करके ऊपर देखा, पर बिलवासी जी इस बीच अंतर्ध्यान हो गए। वो तो मतलब गायब वहां से। उस दिन रात्रि में बिलवासी जी को देर तक नींद नहीं आई, है ना। उस दिन जो जब रात हुई तो बिलवासी जी को बिल्कुल नींद नहीं आ रही थी। ये चादर लपेटे चारपाई पर पड़े रहे, चादर लपेटे हुए पड़े थे। एक बजे वे उठे, धीरे बहुत धीरे से अपनी सोई हुई पत्नी के गले से उन्होंने सोने की वह सिकड़ी निकाली जिसमें एक ताली बंधी हुई थी, क्योंकि जो बिलवासी जी की पत्नी थी गले में पहन के रहती थी, सोने का एक वो पहनती थी, एक उसका आभूषण था सिकड़ी, उसको पहनती थी और उसमें ताली बांध के रखती थी। तो अब उसे बड़ी मुश्किल से, क्योंकि वो जो पैसे उसने निकाले हैं उसको वापस भी तो रखना है। फिर उसके कमरे में जाकर उस ताली से संदूक खोला, है ना, ताली निकाली धीरे से उसके उनके गले में से, फिर उसे संदूक खोला, उसमें ढाई सौ के नोट ज्यों के त्यों रखकर उसे बंद कर दिया। अब उन्होंने जैसे लिए थे एज it is जाके उसमें रख दिए। फिर दबे पाँव, दबे पाँव का मतलब तो आप जानते हो, धीरे धीरे किसी को आवाज़ ना आए, लौट कर ताली को उन्होंने पूर्ववत, पूर्ववत पहले की ही तरह अपनी पत्नी के गले में डाल दिया। इसके बाद उन्होंने हंसकर अंगला अंगड़ाई ली। अब वो मतलब भाई चैन आ गया उन्हें कि मैंने रख दिया। दूसरे दिन सुबह आठ बजे तक चैन की नींद सोए। अब बिल्कुल चैन की नींद सो रहे थे। भाई देखो बहुत बढ़िया काम कर दिया मैंने, बहुत बड़ा काम कर दिया और हो गया ये आपका पार्ट है ना। तो देखिए आपने पढ़ा ना, शुरू में पढ़ा था हमने, लाला झाऊलाल को की पत्नी ने पैसे मांगे, पत्नी का पत्नी के पैसों का अरेंजमेंट नहीं कर पा रहे थे, तो उन्होंने अपने मित्र से पूछा, मित्र के पास भी नहीं थी तो अपनी पत्नी के, के चुरा के लाया। लेकिन एक ऐसी घटना हुई, एक अंग्रेज के ऊपर उसका लोटा गिर गया और उस लोटे से उन्होंने पाँच सौ रुपये उस अंग्रेज़ से ऐंठ लिए और फिर उसने बिलवासी जी ने अपनी पत्नी के गहन गह, पत्नी के जो पैसे हैं वो ऐसे कैसे रख दिए संदूक में जाकर और जो लाला झाऊलाल हैं उनकी इज्जत भी बच गई उनकी पत्नी के आगे। तो अब चलिए इन प्रश्नों के उत्तर कर लेते हैं। पहला प्रश्न, अंग्रेज ने जहांगीरी अंडे की क्या कहानी सुनाई? तो देखो ये लिख देंगे हम इसका आंसर। अंग्रेज के अनुसार यह जहांगीरी अंडा उस कबूतर का अंडा था जिसने जहांगीर और नूर जहां का प्रेम करवाया था। इसे मेजर डगलस नहीं दिल्ली के एक शख्स ने मेजर डगलस नहीं दिल्ली के एक शख्स ने तीन सौ रुपये में खरीदा था। इसे मेजर डगलस ने, ठीक है, ये आप बच्चों ने करेंगे, मैं इसको अभी ठीक कर देती हूँ, एक सेकेंड। देखिए बच्चों आप इस तरीके से कर लेंगे। इसे मेजर डगलस ने दिल्ली के एक शख्स से तीन सौ रुपये में खरीदा था। तो ये हो गया आपके पहले क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। अब देखो दूसरा क्वेश्चन, ये रात दिख रहा होगा आपको। बिलवासी जी ने ढाई सौ रुपये का प्रबंध कहाँ से किया, अनुमान लगाकर लिखिए। तो लिख दीजिए बिलवासी जी ने ढाई सौ रुपये का इंतजाम अपनी पत्नी के संदूक से चोरी करके किया था। बस दूसरे क्वेश्चन का इतना सा आंसर लिख दीजिए। अनुमान क्या हमें पता ही है, हमने पहले भी तो स्टोरी पढ़ रखी है ना, जो विंटर ब्रेक से पहले, तो आप ऐसे लिख देंगे। और प्यारे बच्चों, जिसने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो। मैं बड़ी मेहनत से आप लोगों के लिए बनाती हूँ, जिससे आप लोग अपना होमवर्क कर पाएँ और अपने सारे दोस्तों के साथ वीडियो भी शेयर करा करो, अपना एक प्यारा सा कमेंट भी करा करो। और जो बच्चे नए आए हैं चैनल पर, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए प्यारे बच्चों। चलिए तीसरा क्वेश्चन, लाला झाऊलाल अपनी पत्नी के लिए ढाई सौ रुपये न कर पाते तो क्या होता, कल्पना कर लिखिए। तो अगर लाला जी अपनी पत्नी के लिए ढाई सौ रुपये का इंतजाम नहीं कर पाते तो उनकी पत्नी नाराज हो जाती और लाला जी की इज्जत मिट्टी में मिल जाती। तो ये लिख देंगे आप प्रश्न नंबर तीन का उत्तर। चलिए अब चलते हैं प्रश्न नंबर चार की तरफ। प्रश्न नंबर चार एक गतिविधि है, यानी कि एक एक्टिविटी। बिलवासी जी ने लाला झाऊलाल की सहायता कर मित्रता दिखाई। क्या आपने कभी अपने मित्र की सहायता कर मित्रता निभाई है, लिखिए। तो बच्चों अगर आपको भी ऐसा कोई इंसिडेंट याद आता है जिसमें आपने अपने मित्र की मित्रता निभाई हो तो आप वो लिख सकते हैं। हाँ, मैंने एक बार मेरा मित्र बहुत दिनों से विद्यालय नहीं आया था, बाद में मुझे पता चला कि फीस ना भर पाने के कारण प्रिंसिपल ये हाँ एक बार मेरा मित्र बहुत दिनों से विद्यालय नहीं आया आया था, बाद में मुझे पता चला कि फीस ना भर पाने के कारण प्रिंसिपल ने उसे स्कूल आने से मना कर दिया। मैंने फिर घर आकर अपनी गुल्लक निकाली और अपनी साल भर की जमा पूंजी जो बहुत दिनों से जमा करता आ रहा था, इसी तरीके जमा पूंजी उसे दे दी और इस तरीके से मैंने क्या किया, अपनी सच्ची दोस्ती निभाई। तो ये लिख देंगे आप अपनी गतिविधि में। और अगर आपने और कुछ किया है आप अपनी दोस्त की, अपनी दोस्ती निभाने के लिए तो आप वो भी लिख सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये थी आज की आपकी हिंदी की वर्कशीट। आशा करती हूँ आपको बहुत पसंद आई होगी। अपना होमवर्क कर लेंगे आप सब लोग। आप खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और बच्चों वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और एक प्यारा सा कमेंट डालना बिल्कुल ना भूलिए। चलिए फिर आती हूँ आपकी अगली वर्कशीट के साथ।